मनिपुर से आने वाले विडियो को देखकर कलेजा नहीं फटता है रू नहीं कापती है दिल नहीं देलता है मानफता नहीं शर्मसार होती है मनिपुर से आने वाले विडियो को देखकर लगता है कि इस देश में चलती फिरती और सड़ी गली लाशे हैं और असलियत यह है कि इस देश के प्रधान मंत्री ने सत्र से पहले आठ मिनट पच्चिस सेकंड का संबोधन किया और मणीपुर के लिए उनके पास मात्र 36 सेकंड थे मणीपुर की बात पर वो कहते हैं कि उनका दिल दुख से भरा और क्रोध है मणीपुर पर वो कहते हैं कि इससे देश 140 करोण लोगों की बेज़ती हो रही है और उसके बाद वो 36 गरोण राजस्थान पर घिनोनी गंदी राजनीती करने लगते हैं शर्मानी चाहिए मोधी जी आपको आप एक निरलज और कायर प्रधान मंत्री है उस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पास मात्र 36 सेकंड का वक्त है और आप सब भी समाज की दुखाई दे रहें तो दुर्भाग यह है इस देश का कि आप इस देश के चुने हुए प्रधान मंत्री है और अस आपने मनीपूर पर कारवाही की होती तो 77 दिन पुराने वीडियो को देखकर इस देश की आत्मा काप ना उड़ती और आपका मन अभी सिर्फ पीड़ा और क्रोध से भणा है सत्ता आपके हाथ में संस्था है आपके पास है पुलीस आपके पास है बिरेंज सिंग को बैठे हुए शर्मानी चाहिए आपको कि उस वीडियो के आने के बाद आप इतनी गंदी घिनोनी राजनीती कर रहे हैं असलियत यह है कि उस दरंदगी को देखकर इस देश की महिलाओं को लग रहा है हर औरत को लग रहा है कि वो नगन है वो निर्वस्तर है और उसके शरी जा रहा है उनको खेत में लेकर उनके साथ सामुहिक बलापकार होता है एफ आयार हो जाने के बावजूद एक भी व्यक्ति की गिरफतार ही नहीं होती और सत्र शुरू होने से पहले आपके पास मात्र 36 सकेंड है मारीपुर के लिए 77 दिन बात स्मृती राणी जी आप जागी है इतनी देर लग गई आपको आते आते प्रधान मंत्री 4 मई के इस वीडियो की खबर आपको आज लगी है इतनी नाकाम इतनी निकम्मी इतनी नपुनसक सरकार के प्रधान मंत्री आप आपको इल्व नहीं था ऐसा हुआ हो क्यो करकर दो शब्द दो सवाल पूछे होते मणीपूर पर तो आज यह आक्रोश नहीं दिखाना पड़ता आज नियाय की गुहार नहीं लगानी पड़ती आज सुप्रीम कोट को सुवो मोटो कोगनिसंस नहीं ले भी पड़ती मणीपूर की लेकिन प्रधान मंत्री आपकी प्रधान प्रधान मंत्री आज लगता है उसकी आत्मा ही नहीं उसके शरीर को भी नोचा जा रहा है शर्मानी चाहिए आपको दुर्भाग गहें कि 140 करोड देशवासियों के प्रधान मंत्री हैं आप